हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे कब्ज की समस्या को राहत पाने के लिए क्या हम घरेलू उपाय कर सकते हैं। कब्ज की समस्या देखी जाती है अक्सर उन लोगों को ज़्यादा होती है जो कि पानी कम पीते हैं, बाहर का तला हुआ ज़्यादा खाते हैं, सलाद कम लेते हैं, या फिर जिनके अंदर हेरिडिटरी होती है, माँ बाप से भी देखा जाता है बच्चों में कब्ज की दिक्कत आती है। तो क्या ऐसी घरेली घरेलू टिप्स हैं जिनको अगर हम फॉलो करते हैं तो इस समस्या से राहत पा सकते हैं। भरपूर आप सलाद लें, पानी खूब पिएं। इसके अलावा एक होम रेमेडी है जिनको कब्ज की ज़्यादा दिक्कत रहती है तो आप इंस्टेंट इससे राहत पा सकते हैं। इसके लिए आपको लेना है दो गिलास गुनगुना पानी, उसके अंदर आप आधा चम्मच जो सेंधा नमक है वो व्रत में जो हम यूज करते हैं, आधा चम्मच सेंधा नमक डालें और आधा नींबू का रस डालकर वो पानी गुनगुना सिप सिप करके दो से तीन गिलास सुबह खाली पेट लेते हैं तो उससे देखा जाता है कब्ज की समस्या में राहत मिलती है। हाँ, जो हाइपरटेंशन के पेशेंट्स हैं जिनको बीपी ज़्यादा रहता है वो इसका प्रयोग ना करें। यह हमारा आज का लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है कब्ज की समस्या। आजकल काम बहुत कम रह गया है तो ऐसे में ज़्यादा समय तक बैठे रहने से ये समस्या ज़्यादा आ रही है, इसलिए टहलें ज़रूर थोड़ा बहुत आप। और सारा दिन बैठे रहने से जो खाना है वो डाइजेस्ट नहीं होता, जिस कारण कब्ज की समस्या आती है। बाहर का जंक फूड आप कम इस्तेमाल करें। उम्मीद है हमारी आज की यह स्वास्थ्य संबंधी टिप आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि सब तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। इसी प्रकार के और भी स्वास्थ्य संबंधी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।